Hello and welcome to Technically Explained. In this series Prepare Get General in 21 days, this is lecture number 5. In this lecture number 5 we are again going to discuss two topics. पहला टॉपिक है age related problems, दूसरा टॉपिक है find square root without calculator. ये इसका lecture number 5 है। फर्स्ट 4 लेक्चर्स ऑलरेडी अपलोडेड है, उनकी वीडियोस भी ज़रूर देख लीजिएगा। तो चलिए जी शुरू करते हैं। The sum of ages of 5 children born at the interval of 3 years is 50 years. What is the age of the youngest child? अच्छा, 5 बच्चे हैं, वो 3 साल के इंटरवल से पैदा हुए, ठीक है, और उन सब के एजेस मिला के आपके पास 50 इयर्स बन रहे हैं। आपसे पूछा गया है कि जो यंगेस्ट चाइल्ड है, सबसे छोटा चाइल्ड है, उसकी क्या एज है। चलिए जी, हम कहते हैं कि let the youngest child be x, उसको हम x कह लेते हैं, क्योंकि हर एक चाइल्ड 3-3 इयर्स के इंटरवल से पैदा हुए, तो जो दूसरा चाइल्ड है वो उसकी क्या एज होगी, वो x plus 3 होगी। अगर यंगेस्ट चाइल्ड की एज x है और हर एक चाइल्ड क्योंकि 3 इयर्स के इंटरवल से पैदा हुआ है, तो उसके बाद जो चाइल्ड है उसकी एज जाहिर सी बात है x plus 3 होगी। फॉर एग्जांपल यंगेस्ट चाइल्ड की एज 1 है, तो जाहिर सी बात है दूसरा जब 3 इयर्स के इंटरवल के बाद पैदा हुआ है तो उसकी एज 4 होगी, यानी कि x plus 3। इसी तरह जो तीसरा है उसकी जो एज होगी वो अगेन 3 इयर्स के इंटरवल से होगी, यानी कि x plus 3 plus 3, यानी कि x plus 6। इसी तरह जो चौथा है अगेन वो 3 इयर्स के इंटरवल यानी 3 साल बाद पैदा हुआ है, तो जो इससे पहले की एज है x plus 6, उसमें अगेन हम 3 ऐड करेंगे तो x plus 9। इसी तरह फाइनली जो पांचवा जो सबसे बड़ा है उसकी एज x plus 12 होगी, ठीक है। तो ये जो 5 बच्चे हैं, 5 चिल्ड्रन हैं, उनकी एजेस हैं। अब वो कह रहा है कि sum of the ages of this 5 children is 50 years, ठीक है। तो यानी कि x plus x plus 3, x youngest की एज है, x plus 3 दूसरे की एज है, ये तीसरे की, ये चौथे की, ये पांचवे की, इन सब को हम ऐड करेंगे, इनका जो सम ऑफ एजेस हैं वो आपके पास 50 आता है। तो ये अकॉर्डिंग टू इक्वेशन ये आपके पास 50 आ गया। अब आपने इसको ऐड करना है। अच्छा, आपके पास x 5 है, 5x हो जाएंगे और 3 प्लस 6 9, 9 प्लस 9 18, 18 प्लस 12 आपके पास 30 आ गया। तो ये 5x plus 30 is equal to 50।
इस 30 को मैं इस साइड पे शिफ्ट कर लेता हूँ, तो ये 5x 50 minus 30 हो जाएगा, यानी कि 5x is equal to 20। अब x find करने के लिए दोनों साइड पे मैं 5 को डिवाइड कर लेता हूँ, ठीक है, क्योंकि हमें x चाहिए, 5x नहीं चाहिए। ठीक हो गया। तो ये आपके पास क्योंकि 5 1 ज़र 5 5 4 ज़र 20 आता है, तो x की जो वैल्यू आपके पास आ गई है जी वो 4 आ गई है। अब x आपके पास क्या चीज़ थी? X आपके पास age of the youngest child था, तो age of the youngest child कितना हो गया, वो आपके पास 4 आ गया। और आप इसको वेरीफाई भी कर सकते हैं। चलिए जी, यंगेस्ट चाइल्ड 4 हो गया, दूसरा चाइल्ड 3 इयर्स के इंटरवल से तो उसकी 7 इयर्स हो गई, तीसरी की 10 साल हो गई, चौथी की 13 साल हो गई, ठीक हो गया, और आखिरी जो पांचवा है उसकी 16 साल हो गई। आप इन सबको ऐड करें, आपके पास 50 ही आएगा, क्योंकि ये आपके पास 11 हो गया, ये आपके पास 23 हो गया और इधर आपके पास 16 आ गया। 11 प्लस 23 आपके पास 34 आता है, 34 प्लस 16 आपके पास 50 आ गया। तो ये जो x की हमने वैल्यू निकाली है age of youngest child is equal to 4, वो आपके पास बिल्कुल ठीक है। Next question, A is 2 years older than B, who का मतलब B, who is twice as old as C। ठीक हो गया। If total ages of A, B and C be 27, how old is B? ठीक हो गया। हमें कंडीशंस भी गिवन है, हमें ये भी गिवन है कि हमने B की एज को फाइंड करना है। पहला स्टेटमेंट क्या है, A is 2 years older than B, यानी कि A की जो एज है वो B से 2 ज़्यादा है। तो इसको अगर हम इक्वेशन की फॉर्म में लिखेंगे तो A is equal to B plus 2, क्योंकि A is 2 years older than B, ये जो स्टेटमेंट है यहाँ तक जो स्टेटमेंट है इसका मतलब ये है कि A की एज B से 2 ईयर ज़्यादा है, वो B से 2 ईयर एल्डर है। A जो है वो B से 2 ईयर्स एल्डर है। फॉर एग्जांपल B 2 साल का है तो A 4 साल का है, B अगर 4 साल का है तो A 6 साल का है। क्यों? क्योंकि A जो है ना वो 2 इयर्स ओल्डर देन B है, B से 2 ईयर्स ओल्डर है, एल्डर है। ठीक है जी, तो ये आपके पास इक्वेशन 1 हो गया। अच्छा, दूसरी बात, who is twice as old as B, ये B की बात कर रहे हैं, who is twice as old as C, ठीक, B जो है is twice as old as C, इधर who से मुराद B है क्योंकि एंड में B आए तो इधर who से मुराद B है। तो दूसरी बात यह है कि B is equal to 2C, क्योंकि ये गिवन है कि B is twice as old as C, तो ये आपके पास इक्वेशन 2 हो गया। ठीक हो गया।
अब वो कह रहा है total ages of A B and C be 27, यानी कि ए का एज, बी का एज और सी का एज आपस में आप मिला लें तो आपके पास 27 बनता है। ये आपके पास इक्वेशन 3 हो गया, ठीक है। How old is B, B का जो एज है वो हमने फाइंड करना है। देखिए आपके पास इक्वेशंस गिवन है। दूसरी बात यह है कि अब हम बी का एज फाइंड करते हैं तो हम कोशिश करेंगे कि ए को भी बी की टर्म्स में लिखें, सी को भी बी की टर्म्स में लिखें। अगर आप देखें ए ऑलरेडी बी की टर्म में मौजूद है, ठीक है, तो ये आप इस इक्वेशन को हम सेव कर लेते हैं, ठीक है। ए की जगह हम ये वाले वैल्यू पुट कर लेंगे। दूसरी बात यह है कि b is equal to 2c, अब c को भी हम b के टर्म्स में लिख लेते हैं। मतलब ये है कि c is equal to b divide by 2। Simple दोनों साइड पे मैंने 2 से डिवाइड कर लिया तो आपके पास c is equal to b divide by 2 आ गया, ठीक है। ये आपके पास दूसरी इक्वेशन हो गई। अब आप ये इक्वेशन 1 को और इस इक्वेशन को इधर पुट कर ले। एक ही जगह मैं क्या पुट कर लेता हूँ, b plus 2, एक ही जगह मैंने पुट कर लिया। उसके बाद b है जिसको मैं ऐसे ही रहने देता हूँ क्योंकि b तो मैंने फाइंड करना है। c की जगह मैं b divide by 2 put कर लेता हूँ और ये आपके पास 27 आ गया। बस ये जो इक्वेशन है ना, आपने इसको सॉल्व करना है, इससे आपके पास b की जो वैल्यू है वो आ जाएगी, ठीक है। अच्छा, अब देखें इधर आपके पास डिवाइड बाय 2 है और इधर आपके पास डिवाइड बाय 1 है, यानी कि जो इनका LCM होगा वो आपके पास 2 होगा, ठीक है। अब नीचे 1 है तो जाहिर सी बात है इसको 2 बनाने के लिए मैं 2 से मल्टीप्लाई करूँगा। इधर भी आपके पास 1 है तो 2 बनाने के लिए 2 से मल्टीप्लाई करूँगा, ठीक है। तो ये आपके पास देखें, ये मैंने सिंपल LCM लिया है। इधर आपके पास 2 था, इधर 1 1 थे तो उसको भी मैंने 2 बना दिया है, ठीक है। तो ये आपके पास 2 इंटू बी प्लस 2 आ जाएगा, प्लस b multiply by 2 आपके पास 2 भी आता है और इधर आपके पास b है, ठीक हो गया। This is equal to 27 which implies, अच्छा 2 इंटू बी आपके पास 2 भी आता है और 2 आप 2 से भी मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि b plus 2 bracket में है तो दोनों के साथ 2 मल्टीप्लाई होगा, तो 2 2 ज़ार 4 आता है। उसके बाद आपके पास 2 भी है, सिंपल मैंने उसको लिख दिया, उसके बाद प्लस b है, उसके बाद डिवाइड बाई 2 है और ये 27 है, ठीक हो गया। अच्छा, ये जो 2 है इसको मैं इधर शिफ्ट कर लूँगा तो ये आपके पास आ जाएगा जी, मैं इधर लिख लेता हूँ, इससे आगे आपके पास इधर है। अच्छा, 2b plus 2b plus b, ये आपके पास 5b प्लस 4 आ जाएगा और 2 को जो है ना वो मैं इधर शिफ्ट कर लूँगा, तो 2 मल्टीप्लाई बाय 27 आपके पास 54 आता है। अब इस 4 को मैं इधर शिफ्ट कर लूँगा तो ये माइनस हो जाएगा, तो ये आपके पास 54 माइनस 4 आ जाएगा, यानी कि 5b is equal to 50। Again हमने b को फाइंड करना है तो दोनों साइड को हम डिवाइड करेंगे 5 से, इधर भी 5 से डिवाइड कर लें, इधर भी 5 से डिवाइड करें, ये दोनों आपस में कट जाएंगे और b की जो वैल्यू आपके पास आ जाएगी वो 10 आ जाएगी। ठीक हो गया, यानी कि how old is B, B की क्या एज है वो आपके पास 10 ईयर्स हैं। ठीक है, अब अगर अगेन आप कंफर्म करना चाहें तो आप कंफर्म कर सकते हैं। ठीक है, जब बी की 10 ईयर्स हैं, ए की क्या होगी b plus 2, ए की क्या होगी वो आपके पास b plus 2 होगी, यानी कि 12 होगी। ठीक है, ये आपके पास ए की एज आ गई। सी की क्या हो है b divide by 2, यानी कि 10 डिवाइड बाई 2, तो सी की आपके पास 5 एज आ गई। अब आप a plus b plus c करें, यानी कि 12 प्लस 10 जो कि 22 आता है, प्लस सी जो कि आपके पास 5 आता है, तो 12 प्लस 10 प्लस 5। ठीक हो गया, a plus b plus c, इनको सम करें आपके पास 27 आएगा। तो ये आपके पास कंफर्मेशन भी हो गई है कि हमारा जो b का आंसर है वो ठीक है। इसका जो आंसर है वो आपके पास 10 ईयर्स आ गया। Next question, a man is 24 years older than his son. ठीक है, एक आदमी है, चले आप उसको बाप कह लें, फादर कह लें, वो अपने बेटे से 24 साल बड़ा है। ठीक हो गया। इन 2 इयर्स, इन 2 इयर्स मतलब 2 साल में, यानी कि 2 साल बाद। इन 2 इयर्स का क्या मतलब है, 2 साल में या 2 साल बाद। His age will be twice the age of his son. 2 साल बाद, his से अब क्या मुराद है, his refer कर रहा है इस बंदे को। ठीक है, ये जो वालिद है उसका, उसको रेफ़र कर रहा है। तो 2 साल में जो फादर की एज है वो सन की एज से दो गुना हो जाएगी, ट्वाइस हो जाएगी। ठीक है, what is the present age of his son, तो आपने present age of his son find करना है। ठीक है, पहली बात इस बंदे के एज को, ठीक है, मैं एफ से डिनोट कर लेता हूँ, let father age be F। ठीक है, let father age be 12, current father age be 12। ठीक हो गया, let father age be sorry F से डिनोट कर लेता हूँ मैं, 12 बोल रहा हूँ, sorry for that. Let father age be represented by F, let son age या let son's age, father's age और son's age be represented by S। ठीक हो गया। अच्छा, पहली कंडीशन क्या है, a man is 25 years older than his son. A man को हमने फादर से फादर कह दिया, जिसको हमने एज हमने एफ से डिनोट कर दिया, तो यानी F is equal to S जो कि सन की एज है प्लस 24, ठीक है। ये आपके पास एक इक्वेशन आ गई। ये कैसे आ गई? क्योंकि F जो है ना वो 24 ईयर्स ओल्डर है, उसकी एज 24 ईयर्स ज़्यादा है सन की एज से। अगर सन 1 साल का है तो फादर 25 साल का होगा, क्योंकि 1 प्लस 24 25 हो जाएगा। अगर सन 5 साल का है तो फादर 29 ईयर्स का होगा, क्योंकि 5 प्लस 24 29 आता है। तो फादर एज जो है वो 24 ईयर्स ज़्यादा है सन से, ठीक है। अब वो कह रहे हैं इन 2 ईयर्स, 2 साल में। अच्छा, 2 साल बाद जो है ना जो फादर की एज हो जाएगी वो आपके पास F plus 2 हो जाएगी। इसी तरह 2 साल में सन की एज हो जाएगी वो S plus 2 हो जाएगी। जाहिर सी बात है, अगर आप आज आपकी एज कुछ एज है, फॉर एग्जांपल 10 है, तो 2 साल में वो 12 हो जाती है, 2 साल उसके साथ ऐड किए जाते हैं। अब करंट एज फादर की F है तो 2 साल ऐड कर लिए मैंने। इस तरह सन की S है तो 2 साल बाद उसमें मैं 2 ऐड करूँगा, अगर मैंने 2 साल बाद उसकी एज फाइंड करना है। वो कह रहा है कि in 2 years father age will be his, मतलब father will be twice the age of his son, यानी कि 2 into age of his son क्या होगी उस टाइम S plus 2। ठीक हो गया। ये जो स्टेटमेंट है ना, इससे हमने ये वाली इक्वेशन निकाली। ठीक हो गया। अब इसको ज़रा सॉल्व करते हैं। F plus 2 is equal to 2s plus 4। ठीक हो गया। अब इधर जो f is equal to s plus 24 है ना, इधर मैं f की जगह ये जो इक्वेशन है उसको पुट कर लेता हूँ, क्योंकि मुझे s find करना है। ठीक है, मुझे present age of son find करना है, यानी मुझे s find करना है। तो f की जगह ये जो s plus 24 है ये मैं पुट कर लेता हूँ। तो ये s plus 24 ये f की जगह मैंने पुट कर लिया, plus 2 is equal to 2s plus 4, which implies s plus 24 plus 2, तो ये s plus 26 आ जाएगा, ये आपके पास 2s plus 4 आ जाएगा। अच्छा, 4 को मैं इस साइड पे शिफ्ट कर लेता हूँ, तो ये s plus 26 minus 4 हो जाएगा, ये आपके पास 2s हो जाएगा, यानी कि s plus 22 is equal to, sorry s plus 22 इधर मैं लिख लेता हूँ, s plus 22 is equal to 2s। ठीक हो गया। अब ये जो s है इसको मैं इधर शिफ्ट कर लेता हूँ। ठीक है, इसी इक्वेशन को अगेन मैं इधर लिखता हूँ, s plus 22 is equal to 2s। इस s को मैं इधर शिफ्ट कर लेता हूँ, तो ये 22 is equal to 2s, again ये माइनस हो जाएगा, तो 22 is equal to 2s minus s आपके पास s आ गया। तो s की जो वैल्यू आ गई आपके पास वो आपके पास 22 आ गई। What is the present age of the son, वो आपके पास 22 आ गई। अगेन अगर आप इसको कंफर्म करना चाहें तो आप कंफर्म कर सकते हैं। ठीक है, मैं इसको मिटा देता हूँ और अगेन मैं इसको कंफर्म कर लेता हूँ। ठीक है, सन की क्या एज आ गई थी 22, ठीक है। फादर की क्या एज हो गई, ये S is equal to 22 है, ये प्रेजेंट एज है। फादर की क्या होगी, वो 25 ईयर्स ओल्डर है और 24 ईयर्स ओल्डर है, तो 22 प्लस 24 फादर की 46 हो जाएगी। ठीक हो गया। अब आप देखिए 2 साल में फादर की जो एज है वो ट्वाइस हो जाएगी। 2 साल में सन की जो एज है उसको मैं इस बार से चले डिनोट कर लेता हूँ, वो 24 हो जाएगी। फादर की जो एज है वो 48 हो गई। देखें ये ट्वाइस ऑफ the सन हो गई। तो ये जो s is equal to 22 हमने निकाला था वो हमने ठीक निकाला।
क्वेश्चन ये है, at present the age of father is 5 times the age of son. After 3 years the age of father will be 4 times the age of son. Find the present age of father and son. तो हमने प्रेजेंट एज फाइंड करनी है। पहले तो बात यह है कि चलिए जी फादर एज को मैं डिनोट कर लेता हूँ एफ से, फादर एज को मैं कह लेता हूँ एफ, सही। इस तरह सन एज को मैं डिनोट कर लेता हूँ जी एस से, सही। सन की जो एज है वो एस हो गई, फादर की जो एज है वो एफ हो गई। अब प्रेजेंट सिनारियो क्या है? प्रेजेंट सिनारियो ये है कि father, the age of father is 5 times the age of son, तो F is equal to आपके पास 5S आ जाएगा। ये आपके पास एक इक्वेशन हो गया। फिर दिया है आफ्टर 3 इयर्स। देखिए जब 3 साल गुजरेंगे जाहिर सी बात है फादर एज भी +3 हो जाएगी और जो सन की एज है वो भी +3 हो जाएगी। फादर एज को हमने F कहा हुआ है, सन एज को हमने S कहा हुआ है, दोनों की एज +3 हो जाएगी। वो कह रहे हैं कि after 3 years the age of father is 4 times the age of son, 4 times the age of son. तो ये आपके पास इक्वेशन 2 हो गया। बस आपने इन दो इक्वेशंस को सॉल्व करना है और आपके पास आंसर आ जाएगा। तो F plus 3 is equal to 4S plus 12 आ जाएगा। अब इस F की जगह मैं 5S put कर सकता हूँ, तो इधर मैं 5S put कर लेता हूँ, तो 5S plus 3 is equal to 4S plus 12। ये जो 4S है इसको मैं इधर शिफ्ट कर लेता हूँ, तो ये -4S हो जाएगा। तो ये आपके पास ये आ गया। अब 5S minus 4S आपके पास S आता है, तो S plus 3 आपके पास 12 आ गया। तो S जो है वो आपके पास आ गया जी 12 माइनस 3, यानी कि S is equal to 9। अब S क्या चीज़ थी? S आपके पास सन एज थी, तो जो सन एज है वो आपके पास 9 ईयर्स आ गया। ये सन की प्रेजेंट एज है, क्योंकि प्रेजेंट एज को हमने F और S कहा था, फादर की एज को F कहा था और सन की एज को S कहा था। अब फादर की क्या प्रेजेंट एज है वो क्या है, वो आपके पास 5S है, तो 5 मल्टीप्लाई बाय 9 आपके पास 45 आ जाएगा, यानी कि 45 ईयर्स। तो अब सिनारियो को समझने की कोशिश करें। प्रेजेंट एज फादर की 45 है, सन की 9 है।
आफ्टर 3 इयर्स क्या हो जाएगा, आफ्टर 3 ईयर जो है वो फादर की एज 48 हो जाएगी, सन की 12 हो जाएगी। तो अभी देखिए फादर की age 5 times the age of son है, आफ्टर 3 इयर्स फादर की age 4 times the age of son हो जाएगी। तो इसलिए आपके पास ये आंसर्स ठीक है। तो सन की प्रेजेंट एज 9 इयर्स है, फादर की प्रेजेंट एज 45 ईयर्स।
पहला है find square root of 256। देखिए हमें पता है कि प्राइम नंबर्स कौन कौन से हैं। प्राइम नंबर्स वो थे जिनके 2 फैक्टर्स होते हैं। 2 आपके पास प्राइम नंबर है, 3 है, 5 है, 7 है, 11 है, 13 है एंड सो ऑन। तो आपने प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड क्या है कि किसी भी नंबर को इन नंबर्स में आपने लिखना है, इन नंबर्स के मल्टीप्लिकेशन से, प्राइम फैक्टर्स के मल्टीप्लिकेशन से आपके पास ये नंबर होना चाहिए। तो उसको सॉल्व करने का तरीका ये है कि आप एक लाइन लगा लें, तो इधर आप 256 लिखें। अब जो 2 एक प्राइम फैक्टर है ये 2 पे डिवाइड हो सकता है, तो 2 पे अगर हम डिवाइड करेंगे तो हमारे पास 128 आ जाएगा। अगेन ये 2 पे डिवाइड हो सकता है और 128 डिवाइड बाई 2 हमारे पास 64 आ जाएगा। अगेन ये 2 पे डिवाइड हो सकता है तो ये हमारे पास 32 आ जाएगा, और दोबारा ये 2 पे डिवाइड हो सकता है तो ये 16 आ जाएगा। अगेन ये 2 पे डिवाइड हो सकता है तो ये 8 आ जाएगा। ये इस प्रोसेस हम कंटिन्यू रखेंगे तब तक जब तक हमारे पास 1 ना आ जाए। 4 आ गया, अगेन 2 पे डिवाइड हो सकता है, 2 आ गया, एंड फाइनली 2 डिवाइड बाई 2 आपके पास 1 आ गया। जब 1 आ गया तो आपने इधर स्टॉप कर लेना है। इधर आप देखें ये 256 जो है वो इक्वल है किस चीज़ की, 2 मल्टीप्लाई बाई 2, 1 2 3 4 5 6 7 8। तो 8 दफ़ा मैं 2 लिख लूँगा, 1 2 3 4 5 6 7 8। अब square root निकालने के लिए आपने क्या करना है कि जो दो जोड़े हैं, जो पेयर है, उनको एक कंसिडर करना है। तो इसको मैं 2 कंसिडर करूँगा, इसी तरह इसको मैं 2 कंसिडर कर लूँगा, इसी तरह इसको मैं 2 कंसिडर कर लूँगा और इसको भी मैं 2 कंसिडर कर लूँगा। अब मैं इन चारों को आपस में मल्टीप्लाई करूँगा। पेयर को एक कंसिडर करने के बाद मैंने मल्टीप्लाई करना है, तो 2 मल्टीप्लाई बाई 2 मेरे पास 4 आता है, 4 मल्टीप्लाई बाई 2 मेरे पास 8 आता है और 8 मल्टीप्लाई बाई 2 मेरे पास 16 आता है। तो इसका जो square root है यानी कि under root of 256 is equal to 16। इसका जो राइट आंसर है, इसका जो square root है वो आपके पास 16 आ गया। Next question, find square root of 1296। वही तरीका है कि प्राइम फैक्टराइजेशन आपने करनी है। पहले आपने देखना है कि क्या वो नंबर 2 से डिवाइड हो सकता है। अब हमें पता है कि 1296 2 से डिवाइड हो सकता है। अगर आप डायरेक्ट कर सकते हैं तो ठीक है, नहीं कर सकते तो रफ वर्क में आप इधर अपने लिए 2 से इसको डिवाइड कर लें। ये आपके पास आ जाएगा जी 648। अगेन एंड पे 8 है तो ये भी 2 से डिवाइड हो सकता है और ये आपके पास 324 आ जाएगा। अगेन 2 पे डिवाइड हो सकता है क्योंकि एंड में आपके पास 4 है।
तो ये आपके पास 162 आ जाएगा डिवाइड होने के बाद। अगेन जब हम 2 पे डिवाइड करेंगे तो ये आपके पास 81 आ जाएगा। अब देखिए 81 आ गया तो ये 2 पे नहीं डिवाइड हो सकता। क्या ये 3 पे डिवाइड हो सकता है? क्योंकि देखिए प्राइम नंबर्स में 2 के बाद हमारे पास 3 है, तो 3 पे ये डिवाइड हो सकता है, तो हम 3 पे इसको डिवाइड करेंगे। और जब आप 81 डिवाइड बाई 3 करेंगे तो आपके पास 27 ही आएगा। अगर आपकी मैथ्स तेज़ है तो आप डायरेक्ट 27 लिख सकेंगे, अगर नहीं तो आप इधर आके इसको आराम से डिवाइड भी कर सकते हैं। अच्छा, उसके बाद अगेन इसको मैं 3 से डिवाइड कर सकता हूँ तो मेरे पास 9 आ जाएगा। अब 9 देखिए 3 से डिवाइड हो सकता है तो ये फाइनली मेरे पास 3 आ जाएगा, और जब इसको दोबारा मैं 3 से डिवाइड करूँगा तो ये मेरे पास 1 आ जाएगा। अब ये जो पेयर है इसको मैं लिख लेता हूँ। ये मेरे पास क्या है, 2 multiply by 2 multiply by 2 multiply by 2। देखिए मेरे पास 4 2 है और 4 3 है, multiply by 3 multiply by 3 multiply by 3 multiply by 3। अब अगेन पेयर को मैंने सिंगल लेना है तो इस पेयर को मैं सिंगल ले लेता हूँ, इसी तरह इस पेयर को मैं सिंगल ले लेता हूँ, इसी तरह इस पेयर को मैं सिंगल ले लेता हूँ और इस पेयर को भी मैं सिंगल ले लेता हूँ। तो ये देखिए 2 मल्टीप्लाई बाई 2 मेरे पास 4 आता है और 3 मल्टीप्लाई बाई 3 मेरे पास 9 आता है, तो 4 9 ज़ 36, यानी कि जो अंडर रूट 1296 है वो आपके पास आता है जी 36। और ये इस gat general test में इस दफ़ा ये क्वेश्चन आ चुका है कि square root of 1296 आपके पास क्या है। उसमें एक ऑप्शन 36 था, इसलिए 36 राइट आंसर था। तो आप उस पेपर में उसको इसी तरीके से सॉल्व कर सकते हैं और राइट आंसर निकाल सकते हैं। Next question, find square root of 1089। Again वही तरीका है, प्राइम फैक्टराइजेशन की मदद से हम करेंगे। अब देखिए जो लास्ट डिजिट है वो 9 है, ये एक ऑड नंबर है, तो अब ये 2 से नहीं डिवाइड होगा, तो अब आपने 3 से डिवाइड करना है। अब देखें ये इसको 3 से डिवाइड करना ज़्यादा आसान नहीं है, तो मैं क्या कर लेता हूँ कि मैं इसको इधर रफ वर्क में 3 से डिवाइड कर लेता हूँ। 3 3 ज़ार मेरे पास 9 आ गया, 10 माइनस 9 मेरे पास 1 आ गया, सही। और इस 1 8 9 को मैं 8 और 9 को मैं इधर लिख लेता हूँ। अब अगेन 3 6 ज़ार मेरे पास 18 आ गया, तो ये मेरे पास 0 हो गया और ये 9 हो गया, और 3 3 ज़ार मेरे पास 9 आता है, तो ये मेरे पास 363 आ गया। अब 363 अगेन ये 2 पे नहीं डिवाइड हो सकता, 3 पे डिवाइड हो सकता है। और अब इसको 3 पे डिवाइड करना आसान है क्योंकि हमें पता है कि ये आपके पास 363 डिवाइड बाई 3 आपके पास 121 आ जाएगा। अब जब 121 आ गया है तो 121 2 पे तो नहीं डिवाइड हो सकता, ना ही ये 3 पे डिवाइड हो सकता है, सही है। 2 पे नहीं डिवाइड हो सकता, 3 पे भी नहीं डिवाइड हो सकता, 5 पे भी नहीं डिवाइड हो सकता, ना ही 7 पे डिवाइड हो सकता है।
और उसके बाद आपके पास 11 है तो 11 पे ये डिवाइड हो सकता है, क्योंकि हमें पता है कि 11 स्क्वायर भी 121 आता है। तो इसको हम 11 से डिवाइड कर लेंगे तो आपके पास 11 आ जाएगा। अगेन उस 11 को भी हम 11 से डिवाइड कर लेंगे तो आपके पास 1 आ जाएगा। जब 1 आता है तो आप स्टॉप कर लेते हैं। तो अब आप इसको लिख लेते हैं कि 3 multiply by 3 multiply by 11 multiply by 11। Again वही तरीका है कि आपने पेयर को सिंगल लेना है, तो इसकी जगह मैं 3 लिख लेता हूँ और इसकी जगह मैं 11 लिख लेता हूँ। अब 3 11 ज़ार या 11 3 ज़ार आपके पास 33 आता है। तो कहने का मतलब ये है कि अंडर रूट ऑफ 1089 जो है वो आपके पास 33 आता है। Next question, find square root of 7744। Again हमने प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से करना है, तो ये 7744 को मैं इधर लिख लेता हूँ। ये आखिर में 4 आ गया तो ये 2 से डिवाइड हो सकता है। और जब आप इसको 2 से डिवाइड करेंगे, इधर अगर आप रफ वर्क में करना चाहें तो आप कर लें, बेशक आप कर लें। 2 3 ज़ार आपके पास 6 आ जाएगा, ये आपके पास 1744 हो जाएंगे। 2 8 ज़ार आपके पास 16 आ जाएगा, तो ये आपके पास 1 आ गया और ये 4 4 हो गए, सही। इसी तरह आपके पास 7 ज़ार जो है 2 7 ज़ार 14 आ जाएगा, तो ये आपके पास 4 रह जाएगा और 2 2 ज़ार आपके पास 4 आ जाएगा। इसका आपके पास जब आप इसको 2 से डिवाइड करेंगे तो आपके पास 3872 आ जाएगा। अगेन जब आप इसको 2 से डिवाइड करेंगे तो आपके पास 1936 आ जाएगा। आप रफ वर्क में कर लें, आपके पास यही आंसर आएगा। वैसे भी अगर आप इसको डायरेक्टली डिवाइड करें, 72 को डिवाइड बाई 2 करें तो 36 आता है, 38 को डिवाइड बाई 2 करें तो 19 आता है। अगेन जब हम इसको 2 से डिवाइड करेंगे तो आपके पास 968 आ जाएगा, क्योंकि जब आप 1936 को 2 से डिवाइड करेंगे 2 2 2 9 ज़ार 18 आ गया, ये आपके पास 136 आ जाएगा। अब आप क्या करते हैं कि 2 6 ज़ार आपके पास 12 आ जाता है और 13 माइनस 12 आपके पास 1 हो गया और 6 को आप नीचे ले आए और ये 8 ज़ार आपके पास 16 आ गया, तो ये आपके पास 968 आ गया। अब अगेन जब आप इसको 2 से डिवाइड करेंगे तो आपके पास ये आ जाएगा 484। आप इसको रफ वर्क में वेरीफाई कर सकते हैं। अगेन जब 2 से डिवाइड करेंगे तो 242 आ जाएगा। अगेन जब 2 से डिवाइड करेंगे तो आपके पास 121 आ जाएगा। अब देखिए 121 2 से भी नहीं डिवाइड होता, ना ही 3 से डिवाइड होता है, ना ही 5 से डिवाइड होता है, ना ही 7 से डिवाइड होता है, ये सिर्फ 11 से डिवाइड हो सकता है। क्योंकि देखिए ना जो प्राइम फैक्टर्स है वो आपके पास 2 3 5 7 11 एंड सो ऑन है। अब 2 से भी 121 नहीं डिवाइड हो सकता, 3 से भी नहीं हो सकता, 5 से भी नहीं हो सकता, 7 से भी नहीं हो सकता, तो आपने इसको फिर 11 से डिवाइड करना है। इधर 11 से ये डिवाइड हो जाएगा, ये आपके पास 11 आ गया। अगेन जब आप इसको 11 से डिवाइड करेंगे तो आपके पास 1 आ जाएगा। अब ये जो नंबर्स हैं अगेन आप इसको इधर लिख लें कि 2 multiply by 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 2, क्योंकि आपके पास 6 2 है और 2 11 है। अगेन देखिए मैंने कहा था कि आपने पेयर को सिंगल लेना है, तो इसको मैंने सिंगल ले लिया, ये 2 हो गया। इसी तरह इसको मैंने सिंगल ले लिया और इसको भी मैंने सिंगल ले लिया और इसको मैंने सिंगल ले लिया। तो 2 मल्टीप्लाई बाई 2 आपके पास 4 आता है, 4 मल्टीप्लाई बाई 2 आपके पास 8 आता है, तो 8 मल्टीप्लाई बाई 11 आ गया, यानी कि 88 जो है वो आपके पास square root आ गया 7744 का। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए प्लीज़ मेरे चैनल Technically Explained को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.